This is R K Shukla, exfaculty of Allen as well as Aakash, and nowadays at NEET Vinayak YouTube channel as well as Prakhar classes for NEET. बच्चों अभी हम लोग बात कर रहे हैं, अभी हम लोग बात कर रहे हैं biomolecule के कॉम्प्लिकेशन के सॉल्यूशन के बारे में और how to, uh, how to learn biomolecule in easy manner. तो आज हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ अमीनो एसिड को कैसे याद किया जाए, क्या तरीका हो जिससे टाइप ऑफ अमीनो एसिड हमें याद हो जाए। बहुत छोटा सा वीडियो है, पूरा देखिए। हम बात करते हैं अमीनो एसिड को याद करने का क्या तरीका हो सकता है, कैसे इसे याद किया जा सकता है। चलिए, so how to learn amino acid, इस बारे में बात कर रहे हैं। How to learn type of amino acid. अब एनसीईआरटी के, एनसीईआरटी के रेंज में हम बात करेंगे। अब एनसीईआरटी ने टाइप ऑफ अमीनो एसिड में सबसे पहले जो कैटेगराइजेशन किया है वो किस बेस पर किया है, on the basis of alkyl group. और इसका एक फॉर्मूला हमारा है GAS, G A S, glycine alanine as well as serine, glycine alanine as well as serine. अब याद रखना, यह इन तीनों का स्ट्रक्चर दिया हुआ है। देखो ये सेंटर पर कार्बन है, एक साइड में H, दूसरे साइड में NH2 and at another side C double O H, ठीक है। अब अगर R की जगह केवल हाइड्रोजन है, अच्छी तरह से याद रखना, अगर R की जगह केवल हाइड्रोजन है then it will be called as glycine. अच्छी तरह से याद रखना, अगर एल्किल ग्रुप नहीं है, उसकी जगह हाइड्रोजन है, तो ये क्या कहलाएगा, ग्लाइसिन। अगर R की जगह सी एच थ्री मतलब मिथाइल ग्रुप है तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एलेनिन। और याद रखना अगर यहां पर, आ, methyl alcohol C H two O H है तो ये क्या हो जाएगा, सेरीन। तो अच्छी तरह से याद रखना, GAS, G for glycine, A for alanine, S for serine. Glycine में आर की जगह क्या है, ग्लाइसिन में हाइड्रोजन, एलेनिन में मिथाइल ग्रुप एंड सेरीन में याद रखना मिथाइल एल्कोहल। इस बात को अच्छी तरह से याद रखेंगे, इस बात को अच्छी तरह से समझने की यहां जरूरत है। अब दूसरे उस पर जाते हैं, पीएच के बेस पर, type of amino acid on the basis of pH, it may be acidic, basic, neutral और एरोमेटिक अमीनो एसिड। अब इसका फॉर्मूला हमारा याद रखना, गालब टिप्स। अब याद रखना हमारे फॉर्मूला में केवल कैपिटल लेटर का मतलब होता है, स्मॉल लेटर का कोई मतलब नहीं होता। गॉट it my point और नॉट? तो इसमें याद रखना गालब टिप, गालब का टिप, गालब एक ऋषि हुआ करते थे जिनके नाम पर ग्वालियर शहर को बसाया गया है। तो याद रखना है जी ए फॉर ग्लूटामिक एसिड, और ये किसका एग्जाम्पल है? ये एसिडिक अमीनो, ये जो है एसिडिक अमीनो एसिड का एग्जाम्पल है। उसके बाद बेसिक का एग्जाम्पल क्या? Lysine, L A for lysine. यहाँ पर एल कैपिटल है, ए स्मॉल है, केवल एल का मतलब है। वी फॉर वैलिन, वैलिन कैसा हो जाएगा? न्यूट्रल हो जाएगा। और टिप में याद रखना टी टू पी, तो एरोमेटिक के एग्जाम्पल कौन कौन से हो जाएंगे? सबसे पहले ट्रिप्टोफैन, उसके बाद टायरोसिन, उसके बाद फिनाइल एलेनिन। कौन कौन से एग्जाम्पल हो जाएंगे? ट्रिप्टोफैन, टायरोसिन और फिनाइल एलेनिन। इस बात को अच्छी तरह से यहाँ पर दिमाग में सेट करके रखना है, ठीक है। फिर देखो हम यहां से आगे बढ़ते हैं। फिर हमने बात किया इसेंशियल अमीनो एसिड, मतलब वो अमीनो एसिड जिनका सिंथेसिस आपकी बॉडी में नहीं होता और जिनका डाइटरी सप्लीमेंटेशन अनिवार्य है, ये याद रखना। तो इसका एक फॉर्मूला हमने डेवलप किया है, मैट विल फ्लाई। थोड़ा सा स्पेलिंग हमने चेंज किया है, बाकी मैट का मतलब क्या होता है? चटाई, और will W I L L के बजाय हमने क्या लिया? वी आई एल, और पी एच एल वाई हमने एफ एल वाई की जगह लिया है, मतलब चटाई उड़े, उड़ेगी, चटाई उड़ेगी। अब याद रखना M for methionine, T for tyrosine, second T for threonine, B for valine, I for isoleucine and L for leucine, और P H for phenyl alanine and L Y for lysine. अच्छी तरह से इस बात को याद रखना, इतने टाइप, इतना, इतने टाइप का, इतने टाइप का अमीनो एसिड एनसीईआरटी में है और निश्चित रूप से केवल इतने ही टाइप का अमीनो एसिड हमें याद करना है। इसको और भी कई तरह से कैटेगराइज किया जा सकता है, लेकिन जरूरत ही नहीं है उसको याद करने का। जैसे सेमी एसेंशियल हो सकता है, दूसरी कैटेगरी हो सकती है, बट उसको याद करने की जरूरत ही नहीं है। तो ऐसे छोटे-छोटे वीडियो, जैसे अभी हम बात कर रहे हैं biomolecule के बारे में, उसके बाद हम, अ, cell the unit of life और सेल डिवीजन के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम जेनेटिक्स, फिर बायोटेक्नोलॉजी। तो ऐसे छोटे-छोटे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा, जिससे चीजों को समझना आपको बहुत आसान होगा। और मेरा दावा है कि पूरी Biology में जहां भी कॉम्प्लिकेशन होते हैं, समझने में दिक्कत होती है या याद करने में दिक्कत होती है, वो मैटर आपको मैं सेटल करके दूंगा। This is biology, this is for biology made easy. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। Okay, all the best.